हैलो स्टूडेंट्स आइम कल्पना मिश्रा एंड वल्कम बैक टो वर योट्यूब चैनल इस्टूडेंट्स आज के इस वीडियो में हम डिसकर्स करने वाले हैं क्लास एट का बोर्ड एक्जाम या फिर प्री बोर्ड का आपका पीपर का स्ट्रक्चर तो चले वीडियो को श अप्लोड करतों तो मैंने शुरू कर दिये स्ट्रक्चर पीपर अप्लोड करना तो जल्दी आपको सारी वीडियो डेली रूटिंग में मिल जाएगी और क्लास वाइस और आपको जैसी सैंपल विपर वगेरा भी आएंगे तो मैं वह भी और इंपोर्टेंट कोश्चिन भ तो सबसे पहले बचो आपका यह है माथमेटिक्स गनित यहां पंजाबी में लिखा है बट मैं इसको इंगलिश और हिंदी में भी डिक्टेट करूंगी तो इंगलिश हिंडी मीडियम के बच्चे जो है वह भी इसको देख लेंगे ठीक है सेमी वीडियो में तो यहां पे आपको जो पेपर का मांक से ओकाल इसकी नमर का पीपर आएगा और 20 मांक की सीजी ठीक है जो आपके स्कूल के तरफ से इंटर्न अससेस्मेंट के नमबर लगते हैं वह 20 मांक के होंगे ठीक है और सबसे पहले यहां पर जो पहला प्रेश्ण है उसमें आपके 1216 आपके जो है MCQ आएंगे मिंस बहुई कल्पी 227 मतलब 7 question question number 2 में 7 आपके जो है true false आएंगे वो भी एक एक नंबर की होंगे उसके बाद आपको 7 question मतलब 7 question आपको 11 marks के blanks आएंगे ठीक है question number 3 में जो रहेगा आपके 2-2 number वाले मतलब 2 marks वाले questions रहेंगे और उसके बाद आपका फिर question number 8 से 13 आपका 4-4 marks की question होंगे 14, 15, 16 तीन question आपके जो है 6-6 marks के आएंगे जिसमें आपकी internal choice होगी ठीक है जिसमें मतलब छूट होगी इस chapter से कितने marks का question आएगा वो देख लेते हम यहाँ पर सारे chapter है आपके ठीक है तो यह इस तरीके से तो यह आपका यहाँ से देखते हैं यह पहला आपका है 1 marks वाले 2 marks वाले 4 marks वाले और 6 marks वाले ठीक है तो यहाँ पर जो 2 marks के कुशन है वो chapter 1 से उसके बाद आपका chapter number 5 से chapter नमबर 6 से और चैप्टर नमबर 10 से ठीक है तो ये चार चैप्टर से आपके 22 मार्क्स के 4 कोशन आएंगे ठीक है तो बस इस चैप्टर के आपने ऐसे चोटे-चोटे कोशन त्यार कर लेने आगे हम 4 मार्क्स के चैप्टर के बात करें तो चेप्टर नमबर 2 से आपको 4 Marks का कोशन आएगा, चेप्टर नमबर 3 से आपको 4 Marks का कोशन आएगा, और चेप्टर नमबर 8 से आपको 4 Marks का कोशन आएगा, ठीक है, और भी है, आपके 4 Marks का कोशन जो है 11, 12, 13, तीनो चेप्टर से आपके 4, 4 Marks के कोशन आएगे, तो 6 कोशन आपके 4-4 marks के आएंगे अब बात कर लें long question कौन कौन से chapter से आएंगे जिसमें आपको choice भी रहेगी ठीक है तो यहां पर long question आपका एक तो आएगा chapter number 4 से 6 number का उसके बाद आएगा chapter number 7 से और chapter number 9 से यह 3 chapter से आपको 6-6 marks के question आएंगे तो इस तरीके से आपका board का paper का pattern है mathematics का और जो आपके 1-1 marks के question है वो पूरे 30 marks के आएंगे तो जल्दी में बाकी subject का भी आपको provide कराओंगी इसके लिए चैनल पे नहीं तो चैनल को subscribe क्लिकरे bell icon ज़रूर प्रेस करके रखना telegram और WhatsApp भी जोईन करके रखना